नमस्कार मित्रों, हमारा आज का विषय है तंतु से वस्त्र तक। इस विषय के अंतर्गत हम सीखेंगे कि किस प्रकार तंतुओं से वस्त्र का निर्माण होता है। तो इसमें हम सीखेंगे कि तंतु क्या होते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं, रुई और जूट के बारे में थोड़ा बहुत सीखेंगे, तागे की कताई किस प्रकार होती है, तागे से वस्त्र कैसे बनते हैं और प्राचीन काल में लोग किस प्रकार के वस्त्र पहना करते थे। आपने अपने आसपास कई प्रकार के अलग-अलग वस्त्र देखे होंगे। क्या आप कभी किसी दर्जी की दुकान पर गए हैं? वहाँ आप कपड़ों के अलग-अलग प्रकार की कतरने देखेंगे, जहाँ अगर आप उन्हें स्पर्श करके देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि अलग-अलग प्रकार के वस्त्र अलग-अलग प्रकार के तंतुओं से बनते हैं। तो चलिए जानते हैं पहले कि तंतु आखिर में होता क्या है। मित्रों, क्या कभी आपने सुई में तागे को पिरोने का प्रयास किया है? अगर आपने कभी ऐसा किया हो तो आपको मालूम होगा कि तागे का एक सिरा कुछ पतली लड़ियों में बिखर जाता है। यह हमें बताता है कि तागा कुछ छोटे-छोटे तंतुओं से बना है। तंतु दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और संश्लिष्ट। प्राकृतिक तंतु वह होते हैं जो हमें पादपों या जीव जंतुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे कि जूट, रुई, सूती आदि। यह सभी प्राकृतिक तंतु हैं और यह काफ़ी पहले से इस्तेमाल किए जा रहे हैं, लेकिन अभी बीते कुछ वर्षों में नया एक नए प्रकार के तंतु का प्रयोग होना अत्यधिक बढ़ गया है। इन्हें कहते हैं संश्लिष्ट तंतु। इन तंतुओं का निर्माण रासायनिक पदार्थों से होता है, जैसे कि पॉलिस्टर, नायलॉन आदि। क्या आपने कभी तेल के लैंपों के लिए बत्तियाँ बनाई हैं? इन बत्तियों को बनाने के लिए आप क्या उपयोग करते हैं? असल में इन्हें बनाने के लिए आप रुई का प्रयोग करते हैं। रुई रज़ाई, गद्दे व तकिया बनाने के लिए भी प्रयोग में लाई जाती है। रुई खेतों में उगाई जाती है। इन पौधों को कपास कहते हैं। कपास की बॉलें श्वेत रंग की होती हैं। इसकी फसलें जब खेत में उगती हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि मानो पूरा खेत बर्फ से ढक गया हो। इनका कंकतन द्वारा पृथक किया जाता है, जिससे कपास ओटना कहते हैं।
क्या आपने कभी अनाज भरने वाले बोरे देखे हैं? यह बोरे जूट से बनाए जाते हैं। इसकी खेती वर्षा ऋतु में की जाती है। फसल कटाई के बाद पादपों को कुछ दिनों के, कुछ दिनों तक पानी में रखा जाता है। प्रमुख रूप से बंगाल, बिहार और असम में इसकी खेती होती है। तो अभी हमने तंतुओं के बारे में जाना। अब इन तंतुओं की कटाई कर हम उन्हें तागे में बदल देते हैं। यह कताई मशीनों की सहायता से की जाती है। अब इन तागों से वस्त्र का निर्माण किया जाता है, जिसे हम बुनाई कहते हैं। तागों के दो सेटों को बुनकर अलग-अलग प्रकार के वस्त्र बनाए जाते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि प्राचीन काल में लोग किस प्रकार के वस्त्र पहना करते होंगे? वह किस प्रकार की सामग्री का प्रयोग करते होंगे वस्त्र बनाने के लिए? उस प्रकार लोगों को ना तो बुनना आता था और ना ही उन्हें फ़सलें उगाने का कोई भी ज्ञान था। तब वे पेड़ों के पत्तों को तोड़कर उससे पोशाकें बनाकर अपना शरीर ढक लेते थे और जानवरों की खाल का भी उपयोग करते थे। फिर धीरे धीरे रुई और जूट जैसी फ़सलों का आविष्कार हुआ। तो हमने सीखा कि तंतु दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक व संश्लिष्ट। तंतु की कताई कर तागे बनाते हैं और फिर तागों को बुनकर वस्त्र का निर्माण किया जाता है। प्राचीन काल में जब लोगों को बुनना व फ़सल उगाना नहीं आता था, तब वे जानवर की खाल और पेड़ पत्तियों से अपने शरीर को ढक लेते थे। रुई और जूट मुख्य प्राकृतिक तंतुओं में आते हैं। धन्यवाद।